हालो स्टूडेंट्स वेल्कम टो एससी प्रपरेशन बिकम स्मार्ट सक्सेस्फुल चैंपियन आज के इस वीड़े में हम लोग बात करेंगे 45 डिगरी का एंगल कैसे बनाया जाता है 45 डिगरी का एंगल बनाने के लिए सबसे पहले आप ड्रा करें स्केल के साथ एक लाइन हम लाइन को आप नाम दे दीजिए अब अगर आप एक के उपर एंगल बनाना चाहते हैं जैसे हम लोग तो आप कमपास खोलें और एक आर्क लगाएं सरकल टाइप आर्क लगाएं आप हमने आर्क लगा दी यह देखिए को कि अपके बच्चे क्या करते इस तरफ से लग पड होती है एक और की अर्क बां 20डिकिरी के होती है अगर यहां मिल दूff नइला दू सिक्सों डिगरी का और अगर मैं लाइन यह विला दू तो 120डिक तो यहां से एक और आर्क और यहां से Siya понрав, जहां दोनों आर्क्स आपस में मिल रही हैं वहां अंगल है हमारे पास 90κι का है औक कि वै cucumber हमारे पास अगर इस इंगल का नाम रख दो इस पॉइंट का नाममें करता है तो एंगल हमारे पास के ए और बबना के और के और ना के यह initial point और यह final point इतना ही 90 degree का angle है तो अभी हम क्या करते हैं जो यह arc है यहाँ से लेकर यहाँ तक इसको आदे से ज्यादे कम पास आप खोल सकते हैं और पहले एक arc लगाएंगे एक arc initial point से और यहाँ 90 degree का angle खतम हो जाता है यह एक और arc यहां से 90 degree का एंगल शुरू हो रहा है एक और्क यहां 90 degree का एंगल खत्म हो रहा है दूसरी आर्क अब जो दोनों आर्क जहां पर आपस में कट कर रही हैं उस पॉइंट को आप क्या करेंगे यह के साथ नीचे मिला देंगे जहां से आपने एंगल बनाना स्टार्ट किया था तो जो आपका यह एंगल बना इतना इतना यह 90 degree के एंगल को हमने दो इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया तो जो हमारे पास यह एंगल बना मान लीजे यह पॉइंट है वीडियो कैसे लगा मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं अधर मैथमेटिक्स के वीडियो देखने के लिए चैनल SSC प्रप्रेशन को विजट करें वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक शेर भी जरूर करें थैंक्स फॉर वाचिंग